हेलो एवरीवन, आप सभी का आज की क्लास में स्वागत है। तो आज की क्लास में हम करने वाले हैं physics के सो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, भौतिक विज्ञान के ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो क्लास में लास्ट तक बने रहिए, इन्हीं में से आपकी एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। क्लास को एक बार लाइक कर दीजिए और आज स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विद्युत मात्रा की इकाई है। तो आंसर बताइए, विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? एम्पियर होती है। विद्युत मात्रा की इकाई क्या होती है? एम्पियर होती है। या एम्पियर है वो किसकी इकाई होती है? ये होती है विद्युत मात्रा की। ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, जूल इकाई है। तो जूल है वो किसकी इकाई, जूल की इकाई क्या है? ये ऊर्जा की इकाई है। जूल जो है किसकी इकाई है? ये ऊर्जा की इकाई है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या है? ल्यूमेन है। तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। ये रेलवे की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। sscgd की तैयारी कर रहे हो तो क्लास में लास्ट तक जरूर बने रहिए। इन्हीं में से जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। ये प्रीवियस ईयर के हमारे क्वेश्चन है, एसएससी में ये पूछे गए क्वेश्चन है। तो जूल इकाई है किसकी है? ऊर्जा की है। विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? एम्पियर है। और ल्यूमेन किसका मात्रक है? ये ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन देखिए, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रेलवे में ये लास्ट टाइम जो एग्जाम हुआ था उसमें ये बार बार पूछा गया था, पांच से छह शिफ्ट में ये पूछा गया था। एसआई पद्धति में जो लेंस की शक्ति की इकाई है वो क्या है? डायोप्टर है। आंसर क्या होगा? डायोप्टर होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन, sscgl का क्वेश्चन है, कैंडल कैंडला मात्रक है किसका है? ये ज्योति तीव्रता का। कैंडला जो मात्रक है ये किसका है? ज्योति तीव्रता का है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट देखिए, दाब का मात्रक, ये सभी परीक्षाओं में पूछा जाने वाला है। दाब का मात्रक क्या है? पास्कल है। और इन्हीं में से जो मैंने अभी बताए हैं मात्रक और इकाइयां, इन्हीं में से आपके एग्जाम में फिर से आपको देखने को मिलेगा। यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, आप चाहे इनको लिख लीजिए, ये आपके एग्जाम में इन्हीं में से आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाएगा। चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो या एसएससी की तैयारी कर रहे हो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, डेसिबल किसकी किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? जो डेसिबल है वो किसको नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? ये वातावरण में ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल का प्रयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, एम्पियर का क्या नापने की इकाई है? तो एम्पियर जो है किसको नापता है? ये करंट को नापता है। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष इकाई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिल्कुल एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन जो है, प्रकाश वर्ष इकाई है किसकी है? ये दूरी की है। ये हर साल एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। प्रकाश वर्ष है वो किसकी इकाई है? ये दूरी की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो रेडियो एक्टिव धर्मिता की जो इकाई है वो कौन सी है? क्यूरी है। नेक्स्ट है, कार्य का मात्रक है, तो क्या है? जूल जो है कार्य का मात्रक है। नेक्स्ट है, जड़त्व का माप क्या है? तो क्या होता है? द्रव्यमान जो है जड़त्व का माप होता है। तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मात्रक वाले सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, एक एग्जाम में आपके जरूर देखने को मिलेगा क्वेश्चन। एलपी में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं लोको पायलट में। नेक्स्ट देखिए, एमस्ट्रॉन्ग क्या मापता है? तो एमस्ट्रॉन्ग है ये किसको मापता है? ये तरंग दैर्ध्य का मापन करता है। नेक्स्ट है, एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर का ताप होता है, तो ये होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से किसका उत्पादन होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसका उत्पादन होता है? प्रकाशीय ऊर्जा का उत्पन्न उत्पादन होता है। देखिए क्वेश्चन में क्या है, प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से किसका उत्पादन होता है? ये होता है प्रकाशीय ऊर्जा का। क्या होता है? प्रकाश जो वोल्टीय सेल है ये सौर ऊर्जा का रूपांतरण किसमें करते हैं? प्रकाशीय ऊर्जा में करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, ये है उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कौन थे? ये थे आर्किमिडीज। आर्किमिडीज है, इसने क्या दिया था? कौन सा? ये उत्प्लावकता का सिद्धांत दिया था। Very very important question. Next question देखिए, द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्रव ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है। तो किस पे निर्भर करती है? क्या बोल रहा है क्वेश्चन? ये बोल रहा है कि द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए कोई भी ठोस है उसके द्वारा जो प्राप्त उछाल की मात्रा है वो किस पर निर्भर करती है? तो किस पर निर्भर करती है? ये ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर निर्भर करती है। नेक्स्ट देखिए, जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े के न तैरने का कारण है। क्या बोल रहा है कि जल के पृष्ठ पर जो लोहे का टुकड़ा है वो क्यों नहीं तैरता है? उसका कारण क्या है? लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है। मतलब क्या होता है कि लोहे का भार ज्यादा होता है इसलिए वो डूब जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेग, संवेग और कोणीय वेग कैसी राशि है? तो ये कैसी राशि है? वेग, संवेग और जो कोणीय वेग है ये सदिश राशि है। कैसी है? वेग और संवेग और जो कोणीय वेग है ये सभी सदिश राशियां हैं। नेक्स्ट देखिए, जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तथा तो उसके शरीर में उपस्थित क्या होता है? भार जो होता है वो घट जाता है तथा उसका जो मात्रा है वो अपरिवर्तित रहता है। मतलब द्रव्यमान जो है वो तो बराबर रहता है लेकिन उसका भार है वो घट जाता है। क्या बोल रहा है? जब कोई व्यक्ति है वो चंद्रमा पर उतरता है, कहाँ पर? चंद्रमा के सतह पर उतरता है तो उसका भार है वो कम हो जाता है, वन बाई सिक्स हो जाता है, जो उसका एक्चुअल भार होता है उसका वन बाई सिक्स हो जाता है तथा जो उसका मात्रा है तो वो सेम रहती है, अपरिवर्तित रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पारसेक इकाई है तो किसकी है? ये दूरी की इकाई है। प्रकाश वर्ष भी दूरी की थी और पारसेक भी दूरी की थी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है? तो क्या कहते हैं उसको? जड़त्व कहते हैं। मतलब कि कोई पिंड है वो एक सीधी सीधी रेखा में जा रहा है या विराम कर रहा है या एक समान गति से वो जा रहा है तो उसका जो परिवर्तन जो परिवर्तन का जो विरोध है वो करता है, तो उसको क्या कहते हैं? जड़त्व कहते हैं। किसी भी पिंड का विरोध जो करता है उसको जड़त्व कहते हैं। नेक्स्ट है, न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं? ये जड़त्व का नियम कहते हैं। क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम कहते हैं। नेक्स्ट है, वायुमंडल के बादलों के तैरने का कारण है। घनत्व के कारण जो है वायु में बादल तैरते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समुद्र में उत्प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र के सतह से ऊपर होता है? तो समुद्र से ऊपर कितना होता है? ये होता है वन बाई टेन पार्ट जो है आइस का समुद्र जल से ऊपर होता है सतह से। नेक्स्ट देखिए, जब कोई नाव नदी में, नदी से समुद्र में प्रवेश करती है, जब कोई नाव है वो नदी से जब समुद्र में प्रवेश करती है तो वो क्या होती है? थोड़ी ऊपर उठ जाती है। क्या होती है? थोड़ी ऊपर उठ जाती है। नेक्स्ट है, पानी का घनत्व अधिकतम होता है तो कब होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व वह अधिकतम होता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? जो तैराक होता है उसको नदी के मुकाबले में समुद्र के पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? क्योंकि समुद्री पानी का घनत्व है वो साधारण पानी से ज्यादा होता है। यही तो कारण था कि जो नदी में जो नाव चल रही थी वो समुद्र में आने पे वो उठ जाती है। क्यों? क्योंकि वो पानी का जो समुद्री पानी का है वह घनत्व ज्यादा होता है, इसीलिए नाव जो ऊपर उठ जाती है और जो तैराक को इसमें तैरने में आसानी होती है। नेक्स्ट देखिए, बर्नौली प्रमेय आधारित है, तो किस पर आधारित है? ये ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है पर परिघटना का कारण है। तो जो लोहे की सुई है वो पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? तो इस घटना का क्या कारण है? पृष्ठ तनाव के कारण जो सुई है वो पानी पर तैरती रहती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची उछाल लगा सकता है। क्यों लगा सकता है? अभी बताया था उस पे, चंद्र तल पर जो है गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी की तुलना में अत्यल्प होता है, बहुत कम होता है। कितना कम हो जाता है? वन बाई सिक्स हो जाता है। ये चंद्रमा पे कितना हो जाता है? वन बाई सिक्स हो जाता है। वहां पे जाने पे भार कम हो जाता है, तो चंद्रमा पर जो है गुरुत्वाकर्षण बल है वो कम हो जाता है, इसी कारण पृथ्वी तल की तुलना में अत्यल्प है, वो छलांग ऊंचा लगा सकता है। नेक्स्ट देखिए, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है? जब भूमध्य रेखा से हम ध्रुवों की तरफ जाते हैं तो जी का मान क्या होगा? बढ़ेगा। किसका? गुरुत्वाकर्षण का जो मान है वो बढ़ेगा। नेक्स्ट देखिए, शरीर का वजन ध्रुवों पर अधिकतम होता है। जब गुरुत्वाकर्षण का मान यहाँ बढ़ रहा है ध्रुवों पर, तो शरीर का जो अधिकतम मान है वो ध्रुवों पर अधिकतम होता है। नेक्स्ट देखिए, ब्लोटिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में शामिल है। क्या शामिल है? केशिकीय अभिक्रिया की जो घटना है ये शामिल है। कौन सा है? केशिकत्व जो अभिक्रिया है, केशिकीय जो अभिक्रिया है ये ब्लोटिंग पेपर के द्वारा स्याही सोखने में शामिल होता है। कौन सा? केशिकीय अभिक्रिया। नेक्स्ट है, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो उसका भार बदल जाता है, परंतु द्रव्यमान वही रहता है। एक पत्थर जो है वो चंद्रमा की सतह से जब पृथ्वी पर लाया जाता है तो उसका द्रव्यमान तो इतना ही रहेगा, लेकिन जो भार है वो बढ़ जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपने भार कब अधिक मालूम पड़ता है? कब अधिक मालूम पड़ता है? जब लिफ्ट है तीव्र गति से ऊपर जा रही होती है तो उसको अपना भार है वो बढ़ा हुआ मालूम पड़ता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। रेलवे की अगर तैयारी कर रहे हो तो ये आपके एग्जाम में जरूर आएगा ये क्वेश्चन, इनमें से जरूर एक क्वेश्चन बनेगा। ये क्वेश्चन बनते हैं रेलवे में, एसएससी में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट देखिए, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो किसने किया था? गुरुत्वाकर्षण का जो है सार्वभौमिक नियम है वो किन्होंने दिया था? ये न्यूटन ने दिया था। नेक्स्ट है, ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि क्या है? ऊर्जा का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश किया जा सकता है। मतलब क्या है कि ऊर्जा को न ही तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही इसको खत्म किया जा सकता है। ये ऊर्जा संरक्षण का आशय है। इसको एक रूप से दूसरे रूप में सिर्फ चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, रडार उपयोग में आता है रेडियो तरंगों द्वारा वस्तु की स्थिति का ज्ञात करने में। रडार है वो क्या काम में लिया जाता है? रेडियो तरंगों के द्वारा वस्तुओं की स्थिति को ज्ञात करने में है रडार का उपयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, पास्कल इकाई है तो किसकी है? ये तापमान की एक इकाई है। पास्कल जो है तापमान की इकाई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कौन सी ऊंचाई भूस्थिर उपग्रहों की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कितनी होती है भूस्थिर उपग्रहों की ऊंचाई? कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। न्यूनतम ऊंचाई कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर होती है भूस्थिर उपग्रहों की। नेक्स्ट देखिए, क्रीम सेपरेटर में दूध में से वसा को किस कारण से अलग किया जा सकता है? Very very important question, railway का previous year question, railwaygroupd में ये पूछा गया क्वेश्चन है। क्रीम, क्रीम सेपरेटर में दूध में से वसा को किस कारण से अलग किया जा सकता है? तो ये अपकेंद्रीय बल के द्वारा दूध को, दूध में से है वसा को अलग किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है, कैसे होता है? सूर्य पर जो ऊर्जा का निर्माण है वो कैसे होता है? ये होता है नाभिकीय संलयन से, H प्लस H के योग से होता है। क्या होता है कि जो नाभिकीय संलयन से, मतलब क्या है यहाँ पे संलयन हो रहा है। जो सूर्य पर जो ऊर्जा का निर्माण होता है वो नाभिकीय संलयन से होता है। नेक्स्ट है, पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो पानी का स्तर है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पानी का स्तर जो है उतना का उतना ही रहेगा।
नेक्स्ट है, पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है। क्यों टूट जाती है? जो पानी की भरी हुई बोतल है वो क्या होता है, पानी से भरी डोट लगी बोतल है वो अगर जमती है तो क्या होता है, वो टूट जाती है। क्यों टूट जाती है? क्योंकि जमने पर जो है जल का आयतन बढ़ता है, मतलब जो बर्फ है वो फैलती है। क्या होती है? फैलती है। तो बर्फ का आयतन यानी कि जल का आयतन बढ़ता है, जिससे कि वो बोतल, कांच की बोतल है, वो बर्फ जमने से टूट जाती है। नेक्स्ट देखिए, लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है। तो लैंप की बत्ती में तेल है वो किस कारण से चढ़ता है? ये चढ़ता है कैपिलरी क्रिया के कारण। जो लैंप की बत्ती होती है उसमें जो तेल चढ़ता है वो किस कारण से चढ़ता है? ये कैपिलरी क्रिया के कारण चढ़ता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब कैसा होता है? वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। जो साबुन के बुलबुले के अंदर का जो दाब होता है ये वातावरण के दाब से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव क्या होता है? घट जाता है। जब शुद्ध जल में क्या डालते हैं? डिटर्जेंट डालते हैं तो उसका पृष्ठ तनाव घट जाता है। क्या होता है? घट जाता है। किसका? जल का। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो जल का है वो पृष्ठ तनाव घट जाता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपने क्लास को अभी तक नहीं लाइक किया है तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए, आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? ये है प्लवन के नियम से। क्या है? प्लवन का जो नियम है वो आर्किमिडीज ने दिया था। नेक्स्ट है, द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण क्या है? जो द्रव की बूंद होती है वो गोलाकार क्यों होती है? ये पृष्ठ तनाव के कारण होती है। किस कारण होती है? पृष्ठ तनाव के कारण जो बूंद होती है वो गोलाकार होती है। नेक्स्ट है, वर्षा की बूंद गोलाकार होती है, किस कारण होती है? सतही तनाव के कारण। पृष्ठ तनाव या सतही तनाव के कारण जो है बूंद गोलाकार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए, भारहीनता होती है। भारहीनता कब होती है? जब गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति होती है, जब मतलब गुरुत्वाकर्षण नहीं लग रहा होता है तब भारहीनता को हम महसूस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज का स्तर क्या होता है? थोड़ा ऊपर उठ जाता है। अभी बताया था कि थोड़ा ऊपर उठ जाता है, क्यों उठता है? क्या होता है? इसका घनत्व अधिक होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है, वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात का संकेत है कि मौसम कैसा होने वाला है? तूफानी होने वाला है। जो वायु दाब मापी की जो रीडिंग में अचानक गिरावट आती है तो उससे क्या संकेत मिलता है कि मौसम जो है तूफानी होने वाला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश क्या होता है, हीरे से कांच में जाता है। क्या बोल रहा है ये कि हीरे से कांच में पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष बनने का कारण क्या है? तो इंद्रधनुष बनने का कारण क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वायुमंडल में सूर्य की किरणें का जल बिंदु के द्वारा परावर्तन क्या है, परावर्तन के कारण जो है इंद्रधनुष बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृग तृष्णा उदाहरण है, जो मिराज है वो किसका उदाहरण है? ये है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख लीजिए, एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन। जो मिराज है ये उदाहरण है किसका है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का है। मृग तृष्णा है वो किसके कारण दिखाई देती है, रेगिस्तानों में रोड पे, तो ये दिखाई देती है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very very important question. Next देखिए, सूर्य ग्रहण तब होता है जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा हो। क्या होता है, सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है। क्या होता है, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में कौन आता है, ये चंद्रमा होता है, तब सूर्य ग्रहण होता है। नेक्स्ट है, अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाते हैं? तो अवतल लेंस जो है ये आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं। अवतल लेंस कैसा प्रतिबिंब बनाते हैं? आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है दूरबीन क्या है, टेलीस्कोपिक क्या है? ये दूर की वस्तु देखने का यंत्र है। क्या करते हैं इसे, दूर की वस्तु को देखा जाता है। दूरबीन किस काम में आता है? दूर की वस्तु को देखने में इसका उपयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट देखिए, रेलवे का फेवरेट क्वेश्चन, मायोपिया से क्या तात्पर्य है? ये है निकट दृष्टि दोष। क्या होता है निकट दृष्टि दोष को क्या कहा जाता है? मायोपिया कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखिए, हाइपरमेट्रोपिया का अर्थ है, ये है दूर दृष्टि दोष। क्या है? हाइपरमेट्रोपिया है तो दूर दृष्टि दोष है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे किस स्थान पर स्नायु उद्वेगों में परिवर्तित होती है? तो कहाँ पर होती है? ये रेटिना से होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देखिए ईएनटी डॉक्टरों द्वारा प्रयोग किया जाने वाला हेड मिरर का प्रयोग होता है। किस, कौन सा मिरर है उसमें उपयोग में लाया जाता है? ये अवतल जो है ये मिरर उसमें काम में लिया जाता है। जो हेड मिरर होता है वो कैसा होता है? अवतल होता है। नेक्स्ट है, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? तो ये कॉर्निया को प्रतिरोपित किया जाता है। जो नेत्रदान के समय है किसका प्रत्यारोपण किया जाता है? ये कॉर्निया का प्रत्यारोपण किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। किसका किया जाता है प्रत्यारोपण? आंख के कॉर्निया को ट्रांसफर किया जाता है।
नेक्स्ट देखिए, दृष्टि पटल रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है तो कैसा होता है? वस्तु से छोटा लेकिन उल्टा होता है। कैसा होता है? जो रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है वो कैसी बनती है? वस्तु से छोटी लेकिन उल्टी बनती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए। दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्लास में लास्ट तक बने रहिए। यही क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बार बार आने वाले ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है ये है, स्वच्छ नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? ये होती है 25 सेंटीमीटर। जो ने, नेत्र से स्पष्ट जो न्यूनतम दूरी होती है जहां पे हम पढ़ सकते हैं बिल्कुल पास का, तो ये होता है 25 सेंटीमीटर की न्यूनतम दूरी आपके पास होनी चाहिए, तभी आप अच्छे से उसको देख पाओगे या पढ़ पाओगे किसी भी चीज को। नेक्स्ट है, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को क्या नहीं दिखाई देता? वस्तु है, दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। जो निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति है उसको दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है। क्या है? निकट दृष्टि दोष में दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में प्रयोग किया जाता है, तो उसके चश्मे में क्या प्रयोग में किया जाता है और उसका जो दृष्टि दोष है उसको दूर किया जाता है, तो ये अवतल लेंस को यूज करके निकट दृष्टि दोष को दूर किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, एसएससी में ये पूछे गए क्वेश्चन है। जो स्वस्थ नेत्र के लिए है न्यूनतम स्पष्ट दूरी क्या होती है? 25 सेंटीमीटर होती है। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है और निकट दृष्टि दोष को है वो अवतल लेंस को यूज करके दूर किया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा, प्राथमिक रंग कौन से है? तो प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? हरा, लाल और नीला कौन से होते हैं? लाल, हरा और नीला है, ये प्राथमिक रंग होते हैं। इसके अलावा जो भी है वो सारे द्वितीयक रंग होते हैं, तो ये आपको याद रखने हैं। हरा, लाल, नीला आपको ऐसे याद रखना है। नेक्स्ट है, पेट अथवा शरीर के अन्य आंतरिक अंगों के अन्वेषण के लिए प्रयुक्त तकनीक एंडोस्कोपी आधारित है, तो किस पर आधारित है? ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना पर आधारित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शरीर या पेट के जितने भी आंतरिक अंगों का जो प्रयोग किया जाता है परीक्षण, तो उसके लिए जो एंडोस्कोपी है वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित है। नेक्स्ट है, तारे टिमटिमाते हैं, किस कारण से टिमटिमाते हैं? ये अपवर्तन के कारण जो है हमें तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। नेक्स्ट देखिए, यदि वायुमंडल ना हो तो पृथ्वी से आकाश किस रंग का दिखाई देगा? अगर वायुमंडल ही ना हो तो पृथ्वी से जो आकाश है वो काला दिखाई देगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्त होते समय सूर्य लाल किस कारण दिखाई देता है? तो ये प्रकीर्णन के कारण जो अस्त होता हुआ सूर्य है वो हमें लाल दिखाई देता है। नेक्स्ट है, उष्मा का सबसे अच्छा चालक है, तो क्या है? चांदी जो है उष्मा का अच्छा सुचालक है। क्या होता है? चांदी है ये सर्वाधिक सुचालक धातु है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चांदी से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और कमरे के तापमान पर जो द्रव अवस्था में पाया जाता है वो क्या होता है? पारा होता है। ये क्वेश्चन दोनों इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी गाड़ी के अग्रदीप से प्रकाश का शक्तिशाली समांतर पुंज पाने के लिए उपयोग में लाया जाना चाहिए, तो क्या लाया जाना चाहिए? अवतल दर्पण का यूज करना चाहिए। जो किसी के गाड़ी का जो अग्र, जो आगे की हेडलाइट होती है, उससे प्रकाश का शक्तिशाली जो समांतर पुंज है वो पाने के लिए हमें अवतल दर्पण का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है, कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए आप किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करोगे? तो किस प्रकार का उपयोग करोगे? तो हम उत्तल दर्पण का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए काम में लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए क्या काम में लेते हैं? उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। और निकट दृष्टि दोष के लिए वो अवतल दर्पण था और ये अवतल लेंस था, और यहाँ पे है जो उत्तल लेंस का हम यूज करते हैं। दूरदृष्टि के लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं, तो कौन सा काम में लेते हैं? अवतल लेंस को दाढ़ी बनाने के लिए काम में लिया जाता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो मानव शरीर की जो रेटिना पर हमारा प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है? वास्तविक तथा उल्टा होता है। कैसा होता है? वास्तविक तथा उल्टा होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है, तो कितनी होनी चाहिए? व्यक्ति की ऊंचाई की आधी ऊंचाई है वो समतल दर्पण की होनी चाहिए, तभी वो अपना पूरा प्रतिबिंब देख पाएगा उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोटोग्राफी कैमरे का कौन सा भाग आंख की रेटिना की तरह कार्य करता है? तो कौन सा करता है? फिल्म है। जो फोटोग्राफी कैमरे का जो फिल्म है वो आंख के रेटिना की तरह कार्य करता है। नेक्स्ट है, कैमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोग में लाया जाता है? तो ये उत्तल लेंस को कैमरे में यूज किया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, मानव की आंख वस्तु का प्रतिबिंब किस भाग पर बनाती है? तो ये कॉर्निया पर जो है अपना प्रतिबिंब बनाती है। मानव की जो आंख है, जो वस्तु का प्रतिबिंब है वो कॉर्निया पर बनाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं, किसके बनाए जाते हैं? इस्पात के। स्थायी जो चुंबक होते हैं वो इस्पात के बनाए जाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं, ये नर्म लोहे के बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। क्या होता है? लोहे के ऊपर जिंक की जो परत चढ़ाई जाती है उसको गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, जिससे कि लोहे पर जंग नहीं लगता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति है। तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? ये बदलती है विद्युत मोटर है। विद्युत मोटर है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो बिजली के बल्ब का फिलामेंट है ये टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, खतरे के संकेतों के लिए लाल प्रकाश का उपयोग किया जाता है, क्यों? क्योंकि इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसलिए जो खतरे के संकेत है उसमें लाल प्रकाश का हम यूज करते हैं। किसके लिए? प्रकीर्णन जो है सबसे कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि का तारत्व किस पर निर्भर करता है? तो जो ध्वनि का पिच है वो किस पर निर्भर करती है? आवृत्ति पर निर्भर करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा है, श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति क्या होती है? तो ये 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की इनकी आवृत्ति होती है। जो सुनाई देने वाली जो ध्वनि है उसकी आवृत्ति क्या होती है? यह है श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। नेक्स्ट है, दूरबीन का आविष्कार किया था, तो ये किया था गैलीलियो ने। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, कौन सा उपकरण चिकित्सकों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? तो ये किया जाता है स्टेथोस्कोप जो है चिकित्सकों के द्वारा इस्तेमाल में लाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो किस पर है? ये नाभिकीय संलयन पर। किस पर थी? नाभिकीय संलयन पर आधारित है। और जो सूर्य से जो ऊर्जा प्राप्त होती है ये किससे, किस अभिक्रिया पर, ये किस पर है? ये भी नाभिकीय संलयन पर ही आधारित है। नेक्स्ट है, कौन से एकमात्र भारतीय वैज्ञानिक है जिसने भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार है वो प्राप्त किया था? ऐसे कौन से भारतीय वैज्ञानिक है जिन्होंने भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था? तो ये है डॉक्टर सी वी रामन। कौन है? सी वी रामन है। इनको रामन प्रभाव के लिए भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको भारत रत्न भी दिया जा चुका है। Very very important question.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं तो ये किस क्रम में जोड़े जाते हैं? समांतर क्रम में। पैरेलल क्रम में जो है घरों में जो विद्युत संयंत्र है वो समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, लोहे में जंग लगना है क्या है? एक एक रासायनिक क्रिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रासायनिक क्रिया है। क्या है? जोहे में, लोहे में जो जंग लगता है वो क्या होता है? एक रासायनिक क्रिया होती है। नेक्स्ट है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? ये टंगस्टन का बना होता है। Very very important question. Next हमारा जो क्वेश्चन है वो है, लाल रंग का गुलाब जो है हरी रोशनी में कैसा दिखाई देता है? तो ये काला दिखाई देता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रेलवे में ये पूछा गया क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। जो लाल रंग का गुलाब है ये हरी रोशनी में काला दिखाई देता है। तो ये आज की हमारी क्लास थी। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताइए और क्लास को एक बार लाइक कर दीजिए सभी लोग, और क्लास को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं कल की क्लास में।